महादेव की नगरी काशी इस समय हर-har महादेव के जैकारों से गूझ रही है सावन के तीसरे सोमवार को काशी विश्वनात मंदिर में कावडियों और भक्तों की भारी भीड उमडी है गंगा स्नान के बाद भक्त गंगा जल लेकर बाबा विश्वनात के धाम पहुँच रहे हैं और उनका जलाभिशेक कर रहे हैं देर रात से ही काशी विश्वनात के दरबार में भक्तों का तांता लगा हुआ है और यह सिलसला देर रात तक जारी रहेगा काशी विश्वनात मंदिर में भोर में मंगला आरती के बाद शिवभक्तों के लिए बाबा का कपाट खोल दिया गया आज के दिन बाबा विश्वनात अर्धनारीश्वर रूप में नजर आएंगे और शाम को श्रिंगार आरती के दौरान उनका अद्भुच श्रिंगार किया जाएगा काशी विश्वनात मंदिर में भक्तों की भारी भीड के बीच मंदिर प्रशासन भी पूरी तरह से मुस्तैद है मंदिर प्रशासन पुष्प वर्षा से सभी शिवभक्तों का स्वागत कर रहा है मंदर के आला अधिकारी भोर से ही शिवभक्तों पर फूल बरसा रहे हैं काशी विश्वनात मंदर के आसपास का पूरा इलाका शिवभक्तों से भरा हुआ है और भक्त भी दर्शन के बाद मंदर की व्यवस्थाओं से बेहत खुश है काशी विश्वनात मंदर के मुख्यकार्यपालक अधिकारी विश्वभूशन मिश्र ने बताया कि सुभा करीब 6 बजे तक 38,000 से ज्यादा भक्तों ने मंदर में बाबा विश्वनात का जलाभिशे किया है उम्मीद है कि देर शाम तक यहां आंकड़ा 4,000,000 के पार हो जाएगा बता दे कि पिछले सोमवार 3,000,000 भक्त काशी विश्वनात मंदर पहुँचे थे आज का दिन शिवभक्तों के लिए खास है बाबा विश्वनात के दरबार में भक्तों का रेला लगा हुआ है सिर्फ काशी विश्वनात मंदर ही नहीं बलकि शहर के अन्य प्रमुख मंदरों में भी भक्तों की भारी भीड है सावन के इस पावन महीने में हर कोई महादेव की क्रिपा पाने के लिए यहां आया है भक्तों की भारी भीड को देखते हुए मंदर प्रशासन ने विशेश तयार्या की है मंदर परिसर को भव्यर रूप से सजाया गया है और सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये गए है हर किसी को सुरक्षित और सुगम दर्शन कराने के लिए प्रशासन पूरी तरह से तयार है तो दोस्तों काशी विश्वनात मंदर में सावन के तीसरे सोमवार का यह नजारा वाकई अद्भुत और दिव्य है लोकल 18 के लिए वारानसी से अभिशेक जैसवाल की रिपोर्ट